रात के करीब साढ़े आठ पौने नौ बज चुके हैं और अब जाके वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है। और ये मैं हमेशा कहता हूँ कि ये कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों के बच्चों के लिए अभी चल रहा है, क्योंकि जो शुरू के सात आठ लेक्चर आएंगे वो ग्यारहवीं वाले बच्चे भी देख सकते हैं। बारहवीं के तो देखेंगे ही, क्योंकि उनका हेलो एल्केन और हेलो एरीन नाम का जो चैप्टर है वो शुरू होगा। लेकिन अभी उसके पहले बहुत कुछ हमें पढ़ना है ताकि हमारा बेसिक अच्छे से क्लियर हो। बहुत ही सरल तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएंगी। देखो, आ, पहला लेक्चर है जो, उसमें आपने क्या पढ़ा था वो आपको पता होना चाहिए। उसमें पहले लेक्चर में आपने क्या पढ़ा था, क्या आप मुझे बता सकते हैं? क्या आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपने पहले लेक्चर में क्या पढ़ा था? अगर आपको पता है तो आप वीडियो को पॉज करिए और कमेंट में टाइप कीजिए कि आपने क्या पढ़ा था। चलिए, अब इसके बाद इसके बाद हम आज जो है इसका लेक्चर टू यहाँ पे देखेंगे, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे, एक एक करके मैं आपको अभी बताऊंगा। सामान्य कार्बनिक रसायन का ये है लेक्चर नंबर टू, और इसमें आज जो हम पढ़ने वाले हैं उसको थोड़ा मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। आज हम पढ़ेंगे कि जो मुक्त मूलक होता है, जो मुक्त मूलक होता है वो क्या कहलाता है। मुक्त मूलक जिसे हम फ्री रेडिकल कहते हैं, ये क्या है। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि कार्ब धनायन क्या होता है। कार्ब धनायन, बहुत ही ध्यान से समझना, आज का वीडियो लेक्चर काफी इंपॉर्टेंट है। कार्ब धनायन क्या होता है। इसके बाद हम तीसरे नंबर पर आज पढ़ेंगे कार्ब ऋणायन क्या होता है, ठीक है। और चौथे नंबर पर हम पढ़ने वाले हैं कि कार्बन के असंख्य यौगिक क्यों बनते हैं। बहुत सारे यौगिक हैं जिनकी कोई गिनती नहीं है, असंख्य यौगिक क्यों बनते हैं। अभी सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी धीरे धीरे करके, अभी तो आप केवल देखते जाइए। और सबसे महत्वपूर्ण चीज, hydrocarbon के बारे में आप आज से जानने लगोगे कि hydrocarbon होते क्या है। hydrocarbon, ये चीजें आज के लेक्चर में कवर होंगी। आज आप पढ़ोगे मुक्त मूलक क्या है, कार्बधनायन क्या है, कार्ब ऋणायन क्या होते हैं, कार्बन के असंख्य यौगिक क्यों बनते हैं, और साथ ही साथ hydrocarbon क्या होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पिछले वीडियो लेक्चर की बात करें तो हमने पिछले वीडियो लेक्चर में पढ़ा है कार्बन का परिचय।
कार्बन का परिचय। और इसलिए पहला वीडियो लेक्चर काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कार्बन का परिचय। कार्बन के परिचय में हमने देखा कि कार्बन का परमाणु क्रमांक क्या होता है, परमाणु भार क्या होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखा जाता है, इसके अपर रूप क्या है, कार्बन जो है, कार्बन जो है ये अपना अष्टक कैसे पूर्ण करता है, क्या ये अपने इलेक्ट्रॉन को दे देता है या किसी दूसरे परमाणु से इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, या फिर ये साझेदारी करता है। ये सारी चर्चा पहले वीडियो लेक्चर में बड़े ही आराम से हुई है। यदि आपने नहीं देखा है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर जाना, वहां पे आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, तो सीरीज बाई आप देखोगे तो ज्यादा फायदा होगा। कार्बन के परिचय में सबसे महत्वपूर्ण चीज यहां से हमें एक जो सारांश देखें पहले वीडियो लेक्चर का, तो वो निकल के आता है कि कार्बन का परमाणु क्रमांक होता है छह। इस हिसाब से कार्बन का यदि हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखें तो ये होता है दो कॉमा चार, क्योंकि चार और दो छह हो जाएंगे, तो ये होता है दो कॉमा चार। अब बहुत ही ध्यान से समझिएगा कि इसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार। तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर से अगर हम कार्बन के बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन बनाएं तो हम ऐसे बना सकते हैं, एक इलेक्ट्रॉन ये बना दिया, एक इलेक्ट्रॉन ये बना दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहां पे बना दिया और एक इलेक्ट्रॉन यहां पे बना दिया। तो ये कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन केवल चार क्यों बनाए हैं, क्योंकि ये बाह्यतम कोश के ही दिखाए गए हैं, ये अंदर के नहीं दिखाए गए, तो ये बना दिया। इस हिसाब से अगर कार्बन को कोई दूसरा परमाणु जैसे कि हाइड्रोजन मिलता है तो ये हाइड्रोजन से मिलके ऐसे ऐसे मिलके इस तरीके से मिलके चार बॉन्ड बना लेगा, क्योंकि इसका भी एक इलेक्ट्रॉन होगा, इसका भी होगा, इसका भी होगा और इसका भी होगा। तो ये एक एक बॉन्ड बनाएगा साझेदारी से, ये डिस्कस हो चुका है पहले वीडियो लेक्चर में। तो इस हिसाब से हम इसका जो स्ट्रक्चर है वो ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि कार्बन, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे और एक हाइड्रोजन यहाँ पे। या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि कार्बन जो है वो चार बॉन्ड ऐसे अपने बना लेता है।
लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाइए, थोड़ा सा समझिए कि कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है। अब उस चीज को समझना है, देखो यहां पे मैं आपको समझा कि जैसे कार्बन है, एक बार चेक करेंगे फ्रेम से बाहर तो नहीं है, नहीं। जैसे कार्बन है तो कभी अब ये कार्बन बनाता तो चार बॉन्ड है क्योंकि इसके पास बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन, लेकिन अगर ये तीन बॉन्ड ही बनाए, लेकिन ये तीन बॉन्ड ही बनाए अगर, तो इसका चौथा इलेक्ट्रॉन तो यूज ही नहीं हुआ है, ये चौथा इलेक्ट्रॉन यूज नहीं हुआ है, और इसको हम कहते हैं मुक्त मूलक, जो हमें पढ़ना था, मुक्त मूलक यानी कि फ्री रेडिकल। आपको लिखते जाना है, ज्यादा फायदा होगा। फ्री रेडिकल ये है मुक्त मूलक। अब इसी से बनता है कार्ब धनायन और इसी से बनता है कार्ब ऋणायन। देखना कैसे, बहुत ध्यान से समझना। अगर हम ये जो इलेक्ट्रॉन है इसको छीन लें तो इस पे प्लस आ जाएगा, तो ऐसा बनेगा, क्योंकि किसी भी, क्योंकि किसी भी परमाणु से जब हम इलेक्ट्रॉन खींचते हैं तो उस पे प्लस चार्ज आ जाता है, तो ये प्लस है। और इसी में अगर हम इलेक्ट्रॉन एक और दे दें तो इस पे माइनस आ जाएगा, इस पे क्या आ जाएगा, माइनस। अब यहां पे आपके दिमाग में एक क्वेश्चन उठ सकता है, वो क्वेश्चन क्या है कि सर इसका एक इलेक्ट्रॉन तो पहले से था, समझ रहे हो बात को, इसका एक इलेक्ट्रॉन तो पहले से था और एक इलेक्ट्रॉन तो आपने खुद दे दिया है, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, दो, तो इस पे दो माइनस क्यों नहीं आए? तो इसका आंसर सुनो, इसका आंसर बिल्कुल सरल है। इसका आंसर ये है कि एक इलेक्ट्रॉन तो पहले से ही मौजूद था, ये इसका खुद का है, और दूसरा इलेक्ट्रॉन हमने दिया है, तो जो बाहर से, बाहर के परमाणु से इलेक्ट्रॉन उसमें एंटर किया है वही हमें केवल प्रदर्शित करना है, वही हमें दिखाना है, तो हम इसलिए एक ही माइनस लगाते हैं। तो ये कहलाता है कार्ब धनायन। समझ में आया कि नहीं बताओ, कमेंट करके बताओ क्या कहलाता है, कार्ब धनायन। और इसको बोलते हैं कार्ब ऋणायन।
ये अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये क्यों पढ़ाया, तो भाई ये बेसिक है, ये मैकेनिज्म में यूज होगा, बाद में आपको पता चलेगा कि ये क्यों पढ़ाया गया है। जो बच्चे शुरू का वीडियो एक दो मिनट का देखते हैं उन्हें तो कुछ समझ में ही नहीं आएगा। एक दो मिनट देख के यदि आप चले जाते हो तो आपको कुछ समझ में इसलिए नहीं आएगा क्योंकि एक मिनट में मैं आपको क्या-क्या बता दूं। असली चीज, असली कंटेंट तो आपको दो तीन मिनट के बाद ही मिलेगा। जब मैं अच्छा फ्लो में आ जाऊंगा आपको समझाने के लिए, तब आप समझेंगे कि हाँ यार ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको तो समझना ही चाहिए था। इसलिए एक बात हमेशा याद रखो। तो बताओ ये समझ में आ गया है तो कमेंट में लिख दो यस सर समझ में आ गया। अभी लिखो कमेंट में यस सर समझ में आ गया। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आपको समझ में आता जाएगा तो मुझे लगेगा कि हाँ मैं जो समझा रहा हूं आप, आप तक पहुंचता है, आपकी हेल्प हो रही है। तो ये हो गया। अब हम बात करेंगे इसका जो है, हमने देखो यहाँ पे मुक्त मूलक कवर कर लिया, कार्ब धनायन कवर कर लिया, कार्ब ऋणायन, देखो तीनों चीजें हमने कवर कर ली है। अब हम देखेंगे कि कार्बन के असंख्य यौगिक क्यों बनते हैं, इसके पीछे का रीजन क्यों है कि कार्बन इतने सारे यौगिक बना लेता है। कार्बन कार्बन के ही यौगिक आसपास देखेंगे पूरी श्रेणी होती है hydrocarbon, मतलब कार्बन के यौगिक जहां देखो वहां कार्बन के, चाहे साइट्रिक एसिड हो, चाहे बेंजीन हो, चाहे जितने भी हेलो एल्केन हो, सब कार्बन कार्बन से मिलके बने। ऐसे यौगिक जो कार्बन से मिलके बने हो वो कार्बनिक यौगिक है। तब देखो कार्बन में सबसे महत्वपूर्ण गुण है, कार्बन इतने सारे यौगिक क्यों बनाता है? पहला गुण है चतुसंयोजकता। ये कभी-कभार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कार्बन असंख्य यौगिक बनाता है, कार्बन अनगिनत यौगिक बनाता है, क्यों? तो आपको लिखना है पहला रीजन इसका कि इसमें चतुसंयोजकता होती है, जो कि हम पढ़ चुके हैं। अब वो क्या पढ़ चुके हैं ध्यान देना। चतुसंयोजकता का मतलब कार्बन चार बॉन्ड बनाता है अपने आसपास, और इस बॉन्ड में क्या-क्या हो सकता है? इस बॉन्ड में हाइड्रोजन भी जुड़ सकते हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, यानी कि सारे हेलोजन जुड़ सकते हैं। हेलोजन तो आप जानते होंगे, फ्लोरीन, क्लोरीन, हाँ सर जानते हैं, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ये सारे हेलोजन यहाँ पे जुड़ सकते हैं। साथ में यहाँ पे एथिल मेथिल भी जुड़ सकते हैं, ये देखो ये तो नाइट्रोजन भी जुड़ सकता है, ऑक्सीजन जुड़ सकता है, फ्लोरीन जुड़ सकता है। तो ये सब जोड़ जोड़ के कार्बन अलग-अलग यौगिक बना लेता है, तो इसलिए उसमें उसके असंख्य यौगिक बन सकते हैं कि कार्बन के यहाँ पे ये भी जुड़ सकता है, ये भी जुड़ सकता है, ये भी जुड़ सकता है, तो यहाँ पे ये सब चीजें यहाँ पे जुड़ सकती है। तो कार्बन इन सबको जोड़ के बहुत सारे यौगिक बना सकता है। पहला तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि कार्बन में श्रृंखलन का गुण पाया जाता है। किसका गुण पाया जाता है? श्रृंखलन। अब ये श्रृंखलन क्या होता है इसको भी हम समझेंगे। पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूं कि कार्बन में श्रृंखलन का गुण होता है। अब इसका मतलब है क्या? देखो, इसका मतलब है कि कार्बन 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 आपस में जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा सकते हैं। मतलब एक कार्बन का परमाणु दूसरे कार्बन के परमाणु से और दूसरा कार्बन का परमाणु तीसरे कार्बन के परमाणु से, तीसरा कार्बन का परमाणु चौथे कार्बन के परमाणु से, इस तरीके से ये जुड़ जुड़ के एक लंबी श्रृंखला बना सकते हैं। तो इसलिए कार्बन के असंख्य यौगिक पाए जाते हैं, अनगिनत यौगिक पाए जाते हैं, क्योंकि कार्बन में चतुसंयोजकता का गुण होता है और दूसरा कार्बन में श्रृंखलन का गुण होता है, श्रृंखलन का गुण। तो इस तरीके से जो यौगिक बनते हैं मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये देखो, ये देखो कार्बन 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 के बहुत सारे यौगिक आपस में त्रिविमीय विन्यास में जुड़ते हुए बड़े बड़े कंपाउंड बना सकते हैं, बड़े बड़े यौगिक बना सकते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ये देखो, और कार्बन में चतुसंयोजकता का गुण होता है, तो ये चतुसंयोजकता का चित्र मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, चतुसंयोजकता। इसका मतलब क्या है? इसका ये मीनिंग है कि ये कार्बन जो है, ये कार्बन जो है, ये चार हाइड्रोजन के एटम है। ये क्या है? हाइड्रोजन के चार एटम है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। तो चार हाइड्रोजन से जुड़, जुड़ा हुआ है। यहाँ पे देखो एक कार्बन है, यहाँ पे एक कार्बन है, तो कार्बन कार्बन से जुड़ा हुआ है, कार्बन कार्बन से भी जुड़ सकता है और कार्बन अन्य यौगिक से भी जुड़ सकता है, जैसे कि नाइट्रोजन, जैसे कि फ्लोरीन, जैसे कि ऑक्सीजन, जैसे कि एथिल मेथिल, यानी कि कार्बन खुद से भी। तो कार्बन अपने साथ तो जुड़ सकता है, मतलब कार्बन और कार्बन का बॉन्ड तो बन सकता है, लेकिन कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड भी बन सकता है, कार्बन और नाइट्रोजन का बॉन्ड भी बन सकता है। हमेशा याद रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड पाया जाता है और कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। इसको याद रखना है ताकि हम आगे की स्टडी को अच्छे से कर सकेंगे। तो ये हमने कुछ जाना कि जो हमारा कार्बन है उसके असंख्य यौगिक, अनगिनत यौगिक, अनलिमिटेड जो है कंपाउंड है। क्यों है? क्योंकि कार्बन में चतुसंयोजकता का गुण होता है और दूसरा कार्बन में श्रृंखलन का गुण होता है। चतुसंयोजकता, श्रृंखलन, चतुसंयोजकता, श्रृंखलन, याद करिएगा, चतुसंयोजकता और श्रृंखलन। तो इस तरीके से हमें समझ में आता है।
अब हम बात करेंगे hydrocarbon की। किसकी बात करने वाले हैं? Hydrocarbon. Hydrocarbon है क्या? देखो, सबसे पहले हम इनकी जो डेफिनेशन है उसको समझते हैं कि hydrocarbon है क्या। तो hydrocarbon की सिंपल सी डेफिनेशन है कार्बन और प्लस हाइड्रोजन से मिलकर बने यौगिक। इसकी परिभाषा आपको इतना सा बस याद रखना है कि मिलकर बने यौगिक, मतलब ऐसे यौगिक जिनमें कार्बन हो और जिनमें हाइड्रोजन हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? Hydrocarbon कहते हैं। ऐसे यौगिक जिसमें कार्बन हो और हाइड्रोजन हो। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये कार्बन का एटम है, ब्लैक कलर से है ना जो, ये कार्बन का एटम है, लेकिन इसके चारों तरफ ये जो व्हाइट कलर से आप देख पा रहे होंगे, ये जो व्हाइट कलर है ये हाइड्रोजन का है, ये भी हाइड्रोजन का एटम, ये भी हाइड्रोजन का है, ये भी हाइड्रोजन, जबकि ये कार्बन है। तो अब आप समझ रहे होंगे कि ये सी एच फोर लिखा है, सी एच फोर लिखा है, और जो सी एच फोर है इसमें केवल दो परमाणु है, पहला है कार्बन और दूसरा है हाइड्रोजन। मतलब इसमें दो तत्व हैं केवल, पहला है कार्बन और दूसरा है हाइड्रोजन। इसलिए हम इसे क्या कह सकते हैं कि ये एक hydrocarbon है। अब hydrocarbon तो वैसे इसकी कैटेगरी बनाई गई है, तो मैं कैटेगरी के माध्यम से आपको समझा देता हूँ। देखो इसकी कैटेगरी कौन-कौन सी बनाई गई है। उसके पहले मैं थोड़ा सा ये आपको बताना चाहूंगा कि इसकी कैटेगरी के अंतर्गत और कौन-कौन सी चीजें शामिल हैं। देखिए, देखो hydrocarbon को दो प्रकार से डिवाइड किया जाता है, तो इसलिए मैं यही देख रहा था कि कुछ चीज रह ना जाए। देखो hydrocarbon को दो कैटेगरी में बांटा गया है, मैं वो पहले कैटेगरी आपको दिखाना चाहूंगा। पहली कैटेगरी है संतृप्त hydrocarbon, संतृप्त hydrocarbon. ये देखो, ये है हमारी पहली कैटेगरी। और दूसरी कैटेगरी है असंतृप्त hydrocarbon.
ये देखो, अब संतृप्त hydrocarbon, ऐसे hydrocarbon होंगे यहाँ पे जिनमें सिंगल बॉन्ड होगा। किसके बीच में? कार्बन और कार्बन के बीच में केवल सिंगल बॉन्ड होगा, वहां पे होगा संतृप्त। असंतृप्त में, असंतृप्त में कार्बन और कार्बन के बीच में या तो डबल बॉन्ड होगा या कार्बन और कार्बन के बीच में होगा ट्रिपल बॉन्ड, तो वो भी hydrocarbon. जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, देखो जैसे यहाँ पे हमने लिया कार्बन कार्बन कार्बन। अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो hydrocarbon है, बहुत ध्यान से समझना, जो hydrocarbon है यहाँ पे कैसे बनाया जाता है। देखो तीन कार्बन हमने लिए हैं, तीनों कार्बन में सिंगल बॉन्ड है, तीनों कार्बन में क्या है, सिंगल बॉन्ड है। कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, चार। तो देखो बाकी संयोजकता कैसे फिल करते हैं, यहां पे देखो कार्बन की संयोजकता होती है चार, तो कार्बन में एक बॉन्ड लगा है तो हमें तीन और लगाने पड़ेंगे। अब हमें ये देखना है कि कार्बन के चारों तरफ चार बॉन्ड है कि नहीं, तो पहले कार्बन के चारों तरफ चार बॉन्ड हो गए, और ये जो चार बॉन्ड है यहाँ पे हम हाइड्रोजन को लगाते हैं। ये देखो, अब इस कार्बन की देख लेते हैं, इस कार्बन के दो तरफ दो बॉन्ड तो हमें दिख रहे हैं, लेकिन दो नहीं दिख रहे हैं, तो हम दो लगा सकते हैं। यहाँ पे दो हाइड्रोजन लगा देंगे, तो इस कार्बन के भी चार बॉन्ड हो गए, दो ये हैं और दो ये हो गए ना चार। इस कार्बन के भी देखो एक बॉन्ड लगा है, तीन नहीं लगे हैं, तो एक ऊपर लगा दिया, एक बगल में लगा दिया और एक नीचे लगा दिया। तो इस तरीके से ये एक hydrocarbon का उदाहरण है। अब इस hydrocarbon में आप गौर से देखिए कि आपको कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा और कुछ भी नहीं दिखेगा। इसमें कार्बन है, इसमें हाइड्रोजन है और कुछ भी नहीं है, इसलिए ये एक संतृप्त hydrocarbon होगा, क्योंकि इसमें कार्बन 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 के बीच में सिंगल बॉन्ड है, कार्बन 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 के बीच में सिंगल बॉन्ड है, इसलिए ये एक संतृप्त hydrocarbon है। hydrocarbon तो है, जैसे मैंने आपसे कहा कि बताओ ये क्या है, तो आप कहोगे सर इसमें कार्बन है और इसमें हाइड्रोजन है, तो ये एक hydrocarbon है। लेकिन मैंने पूछा कौन सा वाला, तो आप कहोगे सर ये संतृप्त वाला hydrocarbon है। मैंने कहा क्यों? क्योंकि आप कहोगे सर इसमें सिंगल बॉन्ड बस है, सर इसमें कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, इसलिए ये hydrocarbon तो है लेकिन संतृप्त hydrocarbon है। समझ पाया बात को? अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप कमेंट में प्लीज ये जरूर लिखना कि सर समझ में आ रहा है, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको भी ये लगेगा कि चलो मैंने कमेंट किया है, दूसरा ये लगेगा कि हाँ मुझे ये लगेगा कि मुझे मोटिवेशन बढ़ेगा कि हाँ आपको समझ में आता है इस तरीके से।
अब देखो असंतृप्त की बात कर लेते हैं। असंतृप्त में क्या होगा, या तो डबल बॉन्ड होगा या ट्रिपल बॉन्ड। बात करते हैं डबल बॉन्ड को कैसे बनाते हैं। जैसे हमने एक कार्बन ले लिया, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड लगा दिया, लेकिन यहाँ पे हमने डबल बॉन्ड लगा दिया। समझना इस बात को, जरूरी नहीं है कि केवल डबल बॉन्ड हो, कार्बन में सिंगल बॉन्ड भी होगा, सिंगल बॉन्ड भी होगा, लेकिन कम से कम एक डबल बॉन्ड है तो वो hydrocarbon बनेगा असंतृप्त। तो देखो सिंगल बॉन्ड भी है और डबल बॉन्ड भी है, तो ये सिंगल बॉन्ड देख के ये मत कहने लगना कि सर ये तो संतृप्त है, नहीं नहीं सर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सिंगल बॉन्ड तो है लेकिन एक डबल बॉन्ड भी है, तो ये पूरा असंतृप्त हो जाएगा। अब इसमें हाइड्रोजन लगाते हैं कैसे, कार्बन की संयोजकता चार का ख्याल रखना है। यहां देखो कार्बन की संयोजकता कितनी है, तो कार्बन के यहाँ पे एक ही सो हो रही, एक बॉन्ड ही लगा है, लेकिन कार्बन के चारों तरफ तो चार बॉन्ड लगते हैं, तो एक लगा है तीन तो मन से लगा सकते हो, हो गए ना कार्बन के चारों तरफ चार बॉन्ड। इस कार्बन को देखो, इस कार्बन के दोनों तरफ एक बॉन्ड ये लगा है, दो ये लगे हैं, तो तीन हो गए, लेकिन रहती कितनी है, चार। तो भाई साहब एक ऊपर या नीचे कहीं भी लगा दो। तो अब इस कार्बन के चारों तरफ देखो एक दो तीन चार। अब इस कार्बन में बताओ कितने बॉन्ड लगे हैं, इस तरफ बस लगे हैं दो, इस तरफ तो कुछ भी नहीं है, तो दो इस तरफ लगा सकते हैं, तो एक ऊपर लगा देंगे एक नीचे। हम जब बॉन्ड लगाएंगे तो हम कभी भी ऐसे नहीं लगा देंगे कि डबल बॉन्ड हो गया हो गया, नहीं, डबल बॉन्ड नहीं, हम लगाएंगे सिंगल सिंगल, उसमें पहले से डबल बॉन्ड है वो अलग बात है, तो इसलिए इस चीज का खास ध्यान रखना है। तो कार्बन में दो बॉन्ड लगे थे, दो, एक हमने इस तरफ लगा दिया, एक हमने इस तरफ। अब यहाँ पे हम हाइड्रोजन बड़े आराम से लिख सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे एच बना दिया हाइड्रोजन, यहाँ पे एक एच बना दिया हाइड्रोजन, यहाँ पे एक एच बना दिया, यहाँ पे एक बना दिया, यहाँ पे एक बना दिया, यहाँ पे एक बना दिया। ये हो गया भाई साहब एक hydrocarbon, क्योंकि इसमें कार्बन और हाइड्रोजन है, तो ये एक hydrocarbon है। लेकिन मैं आपसे पूछता हूं कि बताओ ये कौन सा hydrocarbon है, तो आप कहोगे सर इसमें डबल बॉन्ड आ गया, सर इसमें डबल बॉन्ड आ गया, इसलिए ये असंतृप्त hydrocarbon होगा। कौन सा hydrocarbon होगा बताओ? असंतृप्त hydrocarbon होगा। समझ पा रहे हैं ना बात को? अब यहां पे ध्यान से समझो, जैसे अगर हम बात करें ट्रिपल बॉन्ड की, तो मैंने यहां पे कार्बन कार्बन कार्बन, यहां पे एक ट्रिपल बॉन्ड बना दिया और फिर लिख दिया कार्बन। अब इसमें कार्बन की संयोजकता पूरी करो। कार्बन की संयोजकता कैसे पूरी करोगे बताओ? कॉपी में वीडियो को पॉज कर लो, कॉपी में इसको लिख लो, पहले तुम इसको करो फिर मैं बता दूं, ठीक है? पॉज कर लो वीडियो को। चलो मान लिया कि मैंने आपने इसको कर लिया, अब मैं बताता हूं।
देखो कार्बन की इस तरफ एक बॉन्ड लगा है, तीन और लगा देते हैं, एक दो तीन, हो गए ना चार। का, सेकंड कार्बन को देखो, सेकंड कार्बन के इस तरफ भी बॉन्ड लगा है, इस तरफ भी, तो दो तो है, दो की कमी है, दो और लगा दिया, हो गए ना चार। इस थर्ड कार्बन को देखो, तीन ये है, एक ये है, हो गए ना चार, तो इसमें कुछ भी नहीं लगाना। इस लास्ट वाले कार्बन को देखो, तीन ये है, एक और लगा दो, हो गए ना चार। अब यहां जहां जहां पे बॉन्ड लगाए हैं भाई साहब, वहां पे हाइड्रोजन जोड़ दो, यहाँ पे हाइड्रोजन जोड़ दो, यहाँ पे हाइड्रोजन जोड़ दो, यहाँ पे जोड़ दो, यहाँ पे जोड़ दो, यहाँ पे जोड़ दो, यहाँ तो कुछ जुड़ना नहीं है, और यहाँ पे जोड़ दो। समझ में आया ना? अब मैं आपसे पूछता हूं कि ये क्या है, तो आप कहोगे सर ये hydrocarbon है। क्या है ये? hydrocarbon. लेकिन मैंने आपसे पूछा क्यों है hydrocarbon, तो आप कहोगे कि सर इसमें कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा कुछ है ही नहीं, इसलिए ये hydrocarbon, क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बनने वाले यौगिक hydrocarbon कहलाते हैं। फिर मैंने पूछा hydrocarbon तो है लेकिन कौन सा है, तो तुम कहोगे सर ये असंतृप्त है। कैसा है ये? असंतृप्त। क्यों है असंतृप्त? क्योंकि इसमें ट्रिपल बॉन्ड है। लेकिन मैंने कहा कि इसमें सिंगल बॉन्ड भी तो है, तो ये संतृप्त क्यों नहीं है? तो आप कहोगे कि सर सिंगल बॉन्ड से कुछ नहीं होता, अगर एक भी डबल बॉन्ड है या एक भी ट्रिपल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड का कुछ नहीं, फिर उसको असंतृप्त की कैटेगरी में रखोगे, संतृप्त नहीं बोल सकते। तो ये कहलाते हैं hydrocarbon. अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इतना तो अगर आपको समझ में आ गया है तो आप कमेंट में जरूर लिखना। अब देखो आगे बढ़ते हैं और hydrocarbon को इनके सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड की श्रेणी के आधार पे बांट देते हैं, बांट देते हैं। देखो कैसे बांटते हैं। देखो सिंगल बॉन्ड जब होता है तो इसको कहते हैं एल्केन। क्या कहते हैं? एल्केन। अभी हम बताएंगे, अभी थोड़ा ऊपर ऊपर समझा दे रहे हैं, अभी नेक्स्ट पेज पे बताएंगे। डबल बॉन्ड है तो इसको कहते हैं एल्कीन। क्या कहते हैं? एल्कीन। और ट्रिपल बॉन्ड है तो कहते हैं एल्काइन। अब इसको अच्छे से समझते हैं तो हम यहाँ पे हेडिंग लगाएंगे एल्केन, एल्कीन, एल्काइन अलग अलग तरीके से। तो सबसे पहले हम लिखते हैं इसमें एल्केन, एल्केन, ठीक है, यहां पे लिखते हैं एल्कीन और यहां पे लिखते हैं एल्काइन। एक बार चेक जरूर करेंगे, फ्रेम से बाहर तो नहीं है एल्काइन। ओके, फ्रेम से बाहर नहीं है, थोड़ा सा एल्काइन ऊपर लिख गया है तो इसको मैं थोड़ा सा नीचे लिखना चाहूंगा।
एल्काइन। ओके, अब इनके कुछ जनरल फॉर्मूले होते हैं, उनके बारे में बात करेंगे। तो जनरल फॉर्मूले क्या है इनके बारे में थोड़ा सा मैं बात करूंगा। उसके पहले मैं इनके, इनमें थोड़ा सा डिफरेंस बना देता हूँ। ये देखो, सॉरी, इसके कलर तो चेंज करना होगा। ये हम इसको कैटेगरी में बांट देते हैं। ये पहला हो गया, इसका कलर मैं रख देता हूँ यहाँ पे ये वाला, ठीक है, या ये वाला रख देते हैं, नहीं ये वाला ठीक है। अब इसको यहाँ पे हम एक और खींच लेते हैं। ओके, ये देखो ये खींच ली। अब इसका जो है कलर भी चेंज कर देते हैं। ये देखो एक यहाँ पे खींच लेते हैं और इसका भी कलर चेंज कर देते हैं। ओके, तो ये हमने कुछ एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के लिए बनाया है। अब ध्यान देना, यहाँ थोड़ा समझना। जो हमारा एल्केन है इसका फॉर्मूला होता है C N H two N, अभी आ जाएगा समझ में, plus two, C N H two N plus two. जो एल्कीन होता है इसका फॉर्मूला है C N H two N, और जो एल्काइन होता है इसका फॉर्मूला है C N H two N minus two. बहुत ध्यान से समझना, यहाँ पे प्लस टू है, यहाँ पे माइनस टू है। एल्केन कहलाता है सिंगल बॉन्ड, एल्कीन कहलाता है डबल बॉन्ड और एल्काइन कहलाता है ट्रिपल बॉन्ड। ये चीज समझना। अब यहां पे एन का मतलब क्या है? एन का मतलब है एक, दो, तीन, चार, यानी नंबर ऑफ कार्बन, तो नंबर ऑफ हाइड्रोजन अपने आप ही बढ़ेंगे। तो एन का मतलब एक, दो, तीन, चार, पांच है, ऐसा है। जैसे इस सूत्र के आधार पर चलना है, जैसे हमने hydrocarbon बनाया तो एक कार्बन का क्या होगा, एक कार्बन, और अगर n की जगह पे एक रखेंगे तो हाइड्रोजन n की जगह पर एक रखा जाएगा, तो n की जगह पर यहाँ पे तो एक जो कि लिखा नहीं जाएगा। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन में दो लिखा है लेकिन n की जगह पर एक रखेंगे तो दो एकम दो और प्लस दो, दो और दो चार हो जाएंगे। मतलब अगर इस सूत्र में n का मान एक रखोगे तो सी एच फोर मिलेगा। देखो रख के देखो, n की जगह पर एक रख लो तो कार्बन हो गया एक, हाइड्रोजन कितने हो गए, हाइड्रोजन n की जगह पर एक रखेंगे तो दो एकम दो और प्लस दो चार हो गए ना, है ना, तो सी एच फोर मिलेगा। ये एक hydrocarbon है।
कौन सा वाला? संतृप्त वाला। यहाँ पे देखो, अगर हम यहाँ पे n की जगह पर एक रखेंगे तो C हो जाएगा एक, यानी एक लिखा नहीं जाता तो C एक नहीं लिखेंगे, तो यहाँ पे इस चीज को हमने काट दिया। अब H2n मतलब H, सॉरी, यहाँ पे जो C है, जो C है, ठीक है, C यहाँ पे C एक रहेगा, लेकिन हाइड्रोजन कितने रहेंगे? दोगुना, मतलब दो एकम दो, तो H2 हो जाएगा, CH2। ठीक है, ये एक hydrocarbon है, लेकिन ये असंतृप्त hydrocarbon. यहां पे समझो C एक रहेगा, ये बनेगा नहीं, क्योंकि दोगुना करेंगे और दो ही घट जाएंगे तो हाइड्रोजन जीरो हो जाएगा, तो ये hydrocarbon नहीं बनेगा। तो पहला तो ये होता है। तो पहले केस में केवल दो ही पॉसिबल होते हैं, तीसरा पॉसिबल नहीं होता। लेकिन अब हम बात करेंगे कि जब हम n बराबर दो रख देते हैं, जब हम n बराबर कितना रखेंगे, दो रखेंगे, ध्यान देना जरा, जब हम n बराबर कितना रखेंगे, n बराबर दो रखेंगे तो क्या बनेगा, इसी फॉर्मूले में देखो, जब हमने n बराबर दो रखा, ध्यान से देखते जाना, कोई लापरवाही नहीं करना, ठीक है। तो n की जगह पर दो रखेंगे तो बन जाएगा c, और n की जगह पर दो रख दिया तो C2, और h, देखो n की जगह पर दो रखोगे तो दो आगे लिखा है तो दो दूनी चार और प्लस दो तो हो जाएंगे छह, तो C2H6 होगा कि नहीं होगा, C2H6। और यहाँ पे देखो n की जगह पर दो रखोगे तो C n की जगह पर दो C2, और h n की जगह पर दो रखोगे तो दो दूनी चार, तो C2H4। यहाँ पे देख लो C n की जगह पर दो रखोगे तो दो आ जाएगा, लेकिन h n की जगह पर दो रखोगे तो दो दूनी चार, चार में से दो चले जाएंगे तो केवल दो बचेंगे, तो C2H2 आ जाएगा। तो ये भी क्या है, hydrocarbon है, ये भी क्या है, hydrocarbon है, क्योंकि ये कार्बन और हाइड्रोजन से मिलके बने। अब इनके नाम क्या है इनमें मत पढ़िए, अभी जब IUPAC स्टार्ट करेंगे तो इनके नाम भी बताएंगे, वहां पे हम इसकी चार कैटेगरी लिखेंगे। इसमें होता है alkane, alkyl, alkane, alkane, alkene, alkyne और एक और होता है एल्किल। तो वो यहाँ पे नहीं, क्योंकि हम यहाँ पे बॉन्ड के आधार पे पढ़ रहे हैं, इसलिए तीन कैटेगरी बस लिखी है। और इसमें हम किसी भी प्रकार का नोमेनक्लेचर नहीं कर रहे हैं, ना नाम लिख रहे हैं, यहाँ पे हम केवल ये समझ रहे हैं कि hydrocarbon क्या कहलाते हैं। ये देखो, अब यहाँ पे n का नंबर बढ़ाते जाएंगे तो n का नंबर बढ़ा देते हैं। अब इस, इसका स्ट्रक्चर जैसे मैंने आपसे कहा कि बनाओ, तो इसमें कितने कार्बन है, दो, तो आप यहाँ पे लिखोगे एक कार्बन, दो कार्बन, है ना। अब हाइड्रोजन को कैसे बैलेंस करते हैं आपको अच्छे से पता है, हाइड्रोजन को कैसे बैलेंस करते हो। पहले तो कार्बन की संयोजकता पूरी कर लो, यहाँ पे एक है तीन बना लो, मैंने अभी आपको समझाया, यहाँ पे एक है तीन और बना लो, हो गया ना। अब यहाँ पे जो बची जगह है यहाँ पे आप हाइड्रोजन सेट कर सकते हो, तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ जाएगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ जाएगा, यहाँ पे एक आ जाएगा, यहाँ पे एक आ जाएगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ जाएगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ जाएगा। इस तरीके से क्रम से पढ़ना है। जैसे इसका अगर आप, मैंने कहा कि इसका बनाओ तो कैसे बनाओगे, तो देखो यहाँ पे दो कार्बन है तो आप यहाँ पे दो कार्बन लिखोगे, एक कार्बन और एक कार्बन, लेकिन एल्किन कहलाता है डबल बॉन्ड, तो बीच में आप डबल बॉन्ड लगा दोगे। अब कार्बन की संयोजकता पूरी करनी है तो दो बॉन्ड ये है, दो और लगा लो, यहाँ दो बॉन्ड है, दो और लगा लो, और यहाँ पे हाइड्रोजन को एडजस्ट कर दो। हाइड्रोजन कैसे एडजस्ट होगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन और यहाँ पे एक हाइड्रोजन। यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे कैसे करोगे, बहुत ही सरल है। दो कार्बन है तो एक कार्बन यहाँ पे कर दिया, एक कार्बन यहाँ पे कर दिया भाई साहब, लेकिन ये एल्काइन है तो ट्रिपल बॉन्ड लगाना है, तो एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, तीन हो गए। इसकी संयोजकता पूरी चार करनी होती है तो तीन है इस कार्बन की, तीन है, एक इस तरफ लगा दो, कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। इसी तरीके से इस कार्बन के भी ये तीन है, एक इस तरफ लगा दो, चार हो जाएगा। यहाँ पे कर दो हाइड्रोजन एडजस्ट, तो यहाँ पे हाइड्रोजन कैसे एडजस्ट करोगे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे लगा दोगे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे लगा दो। समझ में आया कि नहीं आया? अब यहाँ पे नंबर बढ़ा दो। अगर आप, अगर आप यहाँ पे n बराबर रखते हो तीन, अगर आप यहाँ पे n बराबर रखते हो तीन तो क्या होगा, ध्यान से समझना। अगर आप n बराबर तीन रखते हो तो क्या होने वाला है, कार्बन जो है यहाँ पे n, n की जगह पर रखेंगे तीन तो हो जाएगा सी थ्री, और हाइड्रोजन देखो कितना है, हाइड्रोजन देखो टू एन लिखा है, इसका मतलब है कि एन तीन हो जाएगा तो तीन दूनी छः, छः और दो आठ, तो सी थ्री एच एट हो जाएगा। यहाँ पे आ जाओ, एन बराबर दो रख लो तो सी एन की जगह पर आ जाएगा दो नहीं तीन आएगा क्योंकि दो हो गया है, और यहाँ पे तीन दूनी छः तो एस सिक्स हो जाएगा। बिल्कुल सरल है। यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आपको रखना है कार्बन, रखना है आपको कितना कार्बन रखना है आपको तीन, तो हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, एन की जगह पर तीन रखो, तीन दूनी छः, छः में से दो जाएंगे तो कितने बचेंगे, छः में से दो जाएंगे तो चार, तो एच फोर आ जाएगा। अब इसका स्ट्रक्चर यदि आपसे बनाने को कहा जाए तो चलिए इसका बनाइए, सी थ्री एच एट का बनाइए। आ, कैसे बनाओगे, कैसे बनाओगे मैंने आपको बताया है, थोड़ा सा मैं इस तरफ कर दूं कैमरा आपको दिखने लगे, ये देखो, चलो ठीक है। तो सी थ्री एच एट जो है उसका कैसे बनाओगे, तो इसमें आपको कितने कार्बन, वीडियो को पॉज करके पहले बना के देख लो, नहीं बनता है तो फिर वीडियो देखो। चलिए मैं बता देता हूँ, देखो कैसे करना है। इसमें कितने कार्बन है, तीन, तो बहुत ही आसान है, एक कार्बन, दो कार्बन और तीन कार्बन, ऐसे बना लो, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। लेकिन आ, सिंगल बॉन्ड है क्योंकि एल्केन में क्या, alkane single bond, alkene double bond, alkyne triple bond, ऐसे ऐसे पढ़ते रहो, alkane single bond, alkene double bond, alkyne triple bond, ऐसे पढ़ोगे तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। चलो देखो, तो एल्केन मतलब क्या होता है, सिंगल बॉन्ड, तो यहाँ पे हाइड्रोजन कितने होंगे, आठ, कैसे होंगे आप गिन सकते हो। जैसे इसमें छह हाइड्रोजन थे तो अपने आप एक दो तीन चार पाँच छह आ गए। यहाँ पे चार हाइड्रोजन थे तो एक दो तीन चार, अपने आप हाइड्रोजन आते हैं, उसको सेट करने की जरूरत, मतलब हाइड्रोजन गिनने की ही जरूरत नहीं है। देखो कैसे, यहाँ पे एक बॉन्ड लगा है, कितने की जरूरत है, तीन की, तो एक दो तीन, यहाँ पे दो लगे हैं। इस सेकंड कार्बन को देखो, इस सेकंड कार्बन के दोनों तरफ दो बॉन्ड है, एक ये है और एक ये है, तो दो की जरूरत है, तो एक यहाँ लगा दो और एक यहाँ। इस कार्बन को देखो, एक लगा है, तीन और लगा दो। अब हाइड्रोजन गिनोगे वही आएगा, हाइड्रोजन को एडजस्ट करते हैं, एक यहाँ हाइड्रोजन जोड़ दो, एक यहाँ जोड़ दो, एक यहाँ जोड़ दो, ठीक है, एक यहाँ जोड़ दो, एक यहाँ जोड़ दो, एक यहाँ जोड़ दो, यहाँ पे और यहाँ। अब गिन लो हाइड्रोजन आठ ही भय होंगे, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, वैसा ही होता है। आप चाहे हाइड्रोजन गिनो या ना गिनो, चीजें वही रहती हैं। इसमें देखो कितने कार्बन है, तीन, लगना क्या है, डबल बॉन्ड, कहीं भी एक जगह डबल बॉन्ड लगा दो, एक दो तीन, यहाँ पे मान लो डबल बॉन्ड हमने लगा दिया, क्या लगा दिया, डबल बॉन्ड। तो फिर क्या होगा, देखो ध्यान से, अब इसकी संयोजकता तो पूरी करनी है, तो देखो यहाँ पे एक है, तीन और लगा दो, हो गए चार, यहाँ पे दो और एक तीन है, एक और लगा दो, हो गए चार। देखो यहाँ पे दो है, दो ऐसे लगा सकते हैं। अब तीन चार पाँच छः, देखो हाइड्रोजन अपने आप हो जाएंगे। देखना कैसे, चलो देखो यहाँ पे एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, गिनना हाइड्रोजन कितने हुए, छह हुए हैं कि नहीं, देखो हाइड्रोजन कितने हो गए, हुए हैं कि नहीं बताओ, छह हुए हैं कि नहीं, तीन और तीन छह। यहाँ पे देख लो ये क्या है, एल्कीन है, एल्कीन है तो इसका मतलब होगा कि यहाँ पे कितने कार्बन होंगे, तीन, एक दो तीन, लेकिन एक में लगा दो ट्रिपल बॉन्ड, ये लगा दिया हमने ट्रिपल बॉन्ड। अब ध्यान से समझना, इसमें आपको एडजस्ट करना है, क्या एडजस्ट करना है, इसकी संयोजकता बनाओ। पहला कार्बन देखो एक बॉन्ड है, कितने बॉन्ड की जरूरत है, तीन की, क्योंकि चार होते हैं टोटल, तो एक दो तीन हो गए चार। दूसरा कार्बन तीन यहाँ पे है, एक यहाँ पे, दूसरा कार्बन कोई दिक्कत नहीं है, चार ही है उसकी। तीसरा कार्बन देखो, तीसरे कार्बन में तीन तो है लेकिन चौथा नहीं है, तो चौथा आप खुद बना दो। अब यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लो, यहाँ पे हाइड्रोजन लगा दो, यहाँ पे हाइड्रोजन लगा दो, यहाँ पे हाइड्रोजन लगा दो, अब यहाँ पे लगा दो, कितने हुए, तीन और एक चार हाइड्रोजन। देख लो यहाँ पे चार हाइड्रोजन ही है। तो ये है इनकी एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। ठीक है, अब ध्यान से समझना, इसमें एक खास बात आप नोटिस करोगे, वो देखो यहां पे जब हम एक यौगिक से दूसरे यौगिक की तरफ जाते हैं, यहाँ पे जब हम एक यौगिक से दूसरे यौगिक की तरफ जाते हैं, यहाँ पे जब हम एक यौगिक से दूसरे यौगिक की तरफ जाते हैं, और आगे भी आप बनाओगे और जाओगे तो भी वही चीज सामने आएगी जो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो एक सी टू से सी थ्री एक कार्बन का अंतर है और सिक्स से एट यानी कि दो हाइड्रोजन का अंतर है। यहाँ पे भी देख लो, एक कार्बन का अंतर है, सी टू से क्या बना सी थ्री, यानी एक कार्बन ज्यादा है और दो हाइड्रोजन ज्यादा है। फोर से सिक्स हुए तो दो हाइड्रोजन ज्यादा है, तो यहाँ भी सी एच टू का अंतर है दोनों में, तो इस श्रेणी में सी एच टू का अंतर मिलेगा। यहाँ पे भी देखो आप टू से थ्री बना, एक कार्बन का अंतर है, दो से चार बना, दो हाइड्रोजन का अंतर है। आप समझ पा रहे हैं मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। अगर आप आगे बनाओगे, जैसे मैं इसका n बराबर चार लेता हूं, समझना ध्यान से, तो भी सी एच टू का ही अंतर मिलेगा। देखना सी फोर आ जाएगा, क्योंकि n बराबर हम कितना ले रहे हैं चार। जब n बराबर चार लेंगे तो सी फोर आ जाएगा और h कितना होगा, देखो चार दूनी आठ और दो दस, h दस होगा। तो भी देखो एक कार्बन बड़ा और दो हाइड्रोजन बड़े, इस इसमें भी होगा ऐसा, आप देख सकते हैं बना के, इसमें भी होगा, तो इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, तो चीजें वही रहेंगी। तो सी एच टू का अंतर है, इसलिए इसे सी एच टू का अंतर यहाँ, सी एच टू का अंतर यहाँ मिलेगा, और जितना आप एन का मान बढ़ाते जाओगे नीचे तक सी एच टू का मान सी एच टू का अंतर ही मिलेगा, यहाँ भी मिलेगा, यहाँ भी मिलेगा। तो एक बात समझ में आती है कि जिन श्रेणियों में सी एच टू का अंतर हो उन्हें समजातीय श्रेणी कहते हैं। कौन सी श्रेणी कहते हैं? समजातीय श्रेणी। तो ये कौन सी श्रेणियां कहलाती है? समजातीय श्रेणी कहलाती है। तो ये एल्केन, एल्कीन और एल्काइन की जो श्रेणी है, मैंने आपको n बराबर चार तक बना के बताई है। आप n बराबर टेन तक बना लेना, जहां भी आप लिख रहे हो वहां पर। और अगर आप ऐसा करते हो तो इसी वीडियो लेक्चर में आप कमेंट करके बताओगे कि सर मैंने n बराबर टेन तक बना ली है, ये आपके लिए होमवर्क है, ऐसा समझो। तो होमवर्क को तो पूरा करना ही होगा। N बराबर टेन तक आप बनाओ और चेक करो कि उनमें सब में सी एच टू का अंतर आता है कि नहीं। बना के देखोगे, प्रैक्टिस करोगे तभी organic chemistry बनेगी, अन्यथा आप वीडियो को एक कथा की तरह देख लोगे और कुछ भी समझ में नहीं आएगा। मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको पूरा समझ में आए, लेकिन आपको भी मेहनत करनी ही होगी। तो आज का वीडियो लेक्चर यहीं पे समाप्त होगा, जहां पे हमने क्या-क्या पढ़ा है थोड़ा सा मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये देखो, मैं आपको क्या बाद में एक बात भी इंपॉर्टेंट बताऊंगा। देखो, मुक्त मूलक क्या होता है, कार्बधनायन क्या होता है, कार्बन ऋणायन क्या है, कार्बन के असंख्य यौगिक क्यों है और hydrocarbon. यहां तक आज हमें पढ़ना था और ये हमने कंप्लीट किया है। और आने वाले लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं कि कार्बनिक यौगिकों का प्रदर्शन कैसे किया जाता है। अभी IUPAC नहीं आई है, आप टेंशन मत लीजिएगा। IUPAC जब आएगी तो आपको इनके नाम भी पढ़ने बनने लगेंगे, मतलब कोई भी नाम होगा तो, कोई भी यौगिक होगा तो आप उसका फटाक से नाम बता दोगे, कोई देरी नहीं लगेगी। लेकिन अभी हम उसको पहले समझ रहे हैं कि लिखते कैसे हैं, पढ़ते कैसे हैं, उसके बाद आएगा। पहले हम उसको देख रहे हैं कि ये होते क्या है, तो ये hydrocarbon कहलाते हैं, ठीक है। अब इनकी श्रेणी भी हमने देखी, एल्केन सिंगल बॉन्ड वाली, डबल बॉन्ड वाली, ट्रिपल बॉन्ड वाली, कैसे बनाते हैं, कार्बन की संयोजकता चार पूरी करते हैं। उसके बाद हम वो चीज़ें देखेंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने में। और आपका साथ है, कमेंट में आपका साथ दिखता ही है, तो हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है। और अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कार्बनिक यौगिकों का प्रदर्शन कैसे किया जाता है और भी बहुत सी चीज़ें तो जो आपको काफ़ी ज़्यादा काम में आएंगी। तो बताओ फिर इतना समझ में आ गया है? अगर आ गया है तो आप ज़रूर कमेंट में लिखना। मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि आप कमेंट में इतना ज़रूर लिखिएगा, मुझे भी तो पता चलेगी आप कितने बच्चे कौन-कौन नाम से हैं जो मेरे वीडियो लेक्चर देखते हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। तो मुझे भी तो पता चलना चाहिए ना कि आप मुझसे पढ़ रहे हैं, है ना। तो मैं कमेंट सबके पढ़ूंगा और सबको हार्ट भी दूंगा, तो आपको हार्ट मिलेगा। आप बस पढ़ते रहिए, इसी तरीके से मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और कोशिश करिए कि लाइफ में कुछ अच्छा प्राप्त कर सको। ये लेक्चर टू था जिसमें हमने काफ़ी कुछ बातें की। तो कोशिश यह रहेगी कि मेरी भाषा सरल हो, आपको समझाने का तरीका बहुत ही मेरा सरल हो। भगवान मुझे शक्ति दे कि मैं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करा सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।